जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ। दोस्तों, दस बज के पैंतालीस मिनट हो गई है, यानी कि ग्यारह बजने में सिर्फ पंद्रह मिनट बाकी है और तारीख भी आज ग्यारह है और संडे का दिन है, eleventh June Sunday ten forty five A M. और आज एक अच्छा खासा वीडियो लाया हूँ जिससे आपको आगे की रणनीति बनाने में बहुत ही हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि नेक्स्ट वीक एक बहुत ही वाइटल वीक है for bulls as well as bears. Market ने DISCLAIMER इसको पढ़ लीजिएगा, इसको पढ़ना अनिवार्य मैंडेटरी है। देखिए, मार्केट ने पिछले वीक थर्सडे को सत्रह हजार, सॉरी, अठारह हजार सेवन सेवेंटी सेवन का पॉइंट नाइन्टी का हाई बनाया और तब भी मैं एक ही बात बोल रहा था कि इसकी ताकत है तो अठारह छः सौ चार के नीचे ऊपर वीकली क्लोज ला दे। अठारह छः सौ चार कौन सा फिगर है? जो 2021 तक ऑल टाइम हाई हुआ करता था। 2021 तक ऑल टाइम हाई क्या था? अठारह छः सौ चार, एटीन सिक्स जीरो फोर। दो हज़ार बाईस में हमने अक्टूबर या नवंबर में नया ऑल टाइम हाई बनाया 22 में 18887। तो 18887 तो अभी तक अचीव नहीं हुआ है, लेकिन उस 604 के ऊपर मार्केट गुरुवार निकल गया था और 777 का हाई बनाया था। लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस था कि वो आपको ऑल टाइम हाई का लॉलीपॉप दे के माल आपको चिपका देगा। ऑल टाइम हाई का कुछ गधे लोगों को ये नहीं मालूम है, वो बोलते हैं बैंक निफ्टी ने ऑल टाइम हाई मार दिया तो निफ्टी भी मार देगा। अरे भाई साहब, बैंक निफ्टी एक सेक्टोरल इंडेक्स है। सेक्टोरल मतलब वो एक पर्टिकुलर सेक्टर को रिप्रेजेंट करता है, which is called banking and financials. वो और निफ्टी है सारे सेक्टर को रिप्रेजेंट करने वाला एक समूह, समूह मतलब group, group of all sectors is called Nifty. उसमें फार्मा भी आता है, उसमें IT भी आता है, उसमें मेटल्स भी आता है, उसमें एफएमसीजी भी आता है, उसमें ऑयल एंड गैस भी आता है, उसमें कंज्यूमर भी आता है, कंज्यूमेबल गुड्स भी आता है, तो उसमें बैंकिंग एंड फाइनेंशियल्स भी आता है। तो ये सारे ग्रुप्स मिलके एक समूह जो बनता है उसको निफ्टी बोलते हैं। तो इंडाइसिस सिर्फ एक ही है, इंडेक्स सिर्फ एक ही है, वो निफ्टी। ये सारे जो भी है, बैंक निफ्टी, निफ्टी आईटी या फिर निफ्टी फार्मा या निफ्टी मेटल्स या निफ्टी एफएमसीजी, ये सारे सेक्टोरल इंडेक्स है। कोई भी एक पर्टिकुलर सेक्टर में अगर तेजी आ जाए और वो अपना ऑल टाइम हाई बना ले, तो इसका मतलब नहीं है कि पूरा निफ्टी में तेजी आ गई है और पूरा निफ्टी भी ऑल टाइम हाई बनाएगा। ऐसा तुक देने वाला गधे के अलावा कोई नहीं हो सकता। ठीक है, हाँ, ये मैं मानता हूँ कि निफ्टी फाइनेंशियल का वेटेज सबसे ज़्यादा है निफ्टी में। अगर इस सेक्टर का वेटेज इकतीस परसेंट के आसपास है, बत्तीस परसेंट के आसपास है, ये मैं मानता हूँ। लेकिन ज़रूरी नहीं कि निफ्टी बैंक अगर ऑल टाइम हाई बनाए तो निफ्टी को बनाना पड़ेगा। निफ्टी सिर्फ ओनली बैंकिंग स्टॉक से नहीं चलता है। बैंक निफ्टी में सिर्फ बारह स्टॉक है, निफ्टी में पचास स्टॉक है जो हर एक अपने सेक्टर को रिप्रेजेंट करते हैं। निफ्टी में आज आपको एसीसी है तो सीमेंट को रिप्रेजेंट करता है। निफ्टी में आज अगर टीसीएस है, इन्फोसिस है तो आईटी सेक्टर को रिप्रेजेंट कर। निफ्टी में हिंदुस्तान यूनिलीवर है तो एफएमसीजी को रिप्रेजेंट कर, करता है। निफ्टी में डिवीज लैब है तो वो फार्मा को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। निफ्टी में रिलायंस है तो ऑयल एंड गैस को रिप्रेजेंट करता है। इस तरह से सिर्फ निफ्टी को, क्योंकि bank Nifty all time high मार दिया, तो ये लॉलीपॉप आपको इन टीवी वालों को मैं जिम्मेदार बोलूँगा कि ये पूरा पैसा खा के बोलते हैं वहाँ पे, और ये बिल्कुल सेट रहते हैं कि पब्लिक को कैसे भी कन्वर्ट करना है सेलर्स में, बायर्स में, ताकि अब ये अपना माल हल्का कर सके। तो गुरुवार को जब 777 गया तो आपको वो लॉलीपॉप बिल्कुल चूसने लायक लगने लग गया कि भैया अब तो ऑल टाइम हाई आना ही आना है, क्योंकि सिर्फ 110 पॉइंट बचा था ऑल टाइम हाई के लिए। और फिर भी मैं वीडियो में एक ही चीज़ बोल रहा था कि नीचे भी आएगा और अठारह छः सौ चार के नीचे ही निफ्टी फ्राइडे को क्लोज करेगा, जो कि किया। और बैंक निफ्टी का भी जो प्रीवियस ऑल टाइम हाई था वो था चौवालीस एक सौ इक्यावन पॉइंट अस्सी, forty four one fifty one point eighty. तो उसके ऊपर अगर वीकली क्लोज आ जाए तो मैंने बोला तब मेरा स्टॉप लॉस हो गया। तो बैंक निफ्टी जब चौवालीस चार सौ उनसठ तक गया, forty four four fifty nine तक गया थर्सडे को, उसके बावजूद वो फोर्टी फोर थाउजेंड के नीचे ही क्लोज किया। ये कितनी बड़ी बात है, ठीक है। अब इससे हुआ क्या, चलिए आज आपको मैं विथ प्रूफ दिखाता हूँ कि मैं ये वीडियो आज क्यों बना रहा हूँ। हालांकि मैंने बोला है दस पंद्रह दिन, और मैंने आपको बोला तो मैं बहुत रियल में बहुत बिजी हूँ। हाँ, दूसरी बात, जो दस तारीख को मैंने पोजिशनल ग्रुप स्टार्ट की थी तो उसमें अभी स्टार्ट ही हुआ है, उसमें मैंने एक ही वर्ड, वर्ड बोला था कि साल भर के लिए ये ग्रुप रहेगी, इसमें सिर्फ पोजिशनल फ्यूचर के कॉल दिए जाएंगे जो महीने में दो या तीन रहेंगे। अगर अस्सी percent of my calls does not hit target तो ये बीस हज़ार रुपये जो आप फीस दोगे वो एक साल के बाद जब ये टर्म कंप्लीट हो जाएगा आपको बड़े इज्जत के साथ रिफंड कर दी जाएगी, ठीक है। तो अभी भी आप ज्वाइन कर सकते हो, मंडे तक ज्वाइन कर लीजिए। महीने में इसमें दो या तीन ही पोजिशनल कॉल मिलेंगे, क-, किसी महीने में चार भी मिल सकते हैं, पाँच भी, लेकिन दो मिनिमम मिलेंगे। तो लेकिन इसमें मैंने एक दावा किया है कि अस्सी percent of my call will hit target, stop loss अगर बीस परसेंट से ज़्यादा होता है तो आपके पैसे रिफंड।
यानी कि अगर मैं 100 कॉल देता हूँ तो 80 में टारगेट अचीव होगा। एग्जाम्पल के लिए बोलो, 100 तो नहीं मिलेंगे आपको, 30-40 से ज़्यादा नहीं मिलेंगे पूरे साल में, लेकिन सब में रेशियो भी वन इस टू टू ही रहेगा मिनिमम। स्टॉप लॉस अगर 10 रुपये का रहेगा तो टारगेट जनरली 20 से 30 रुपये मिनिमम रहेगा, और सब फ्यूचर वाले स्टॉक रहेंगे। चलिए इसको तो बंद कर देता हूँ मैं। अब आपको मैं दिखाता हूँ हुआ क्या, उससे सेंटीमेंट कैसे चेंज हुआ। तो यहाँ मैंने आपके लिए डाटा शीट रेडी करके रखा है जो फ्राइडे तक का डाटा है। इसमें फ्राइडे, फ्राइडे को क्या हुआ, पहले फ्राइडे की बात कर लेते हैं। फ्राइडे को क्लाइंट ने क्या किया, क्लाइंट का मतलब यहाँ पे हमसे और आपसे है, जितने भी रिटेल प्लेयर्स है जो कि मैं और आप है, उनको क्लाइंट की कैटेगरी में ये लोग डालते हैं। क्लाइंट मतलब आप और मेरे जैसे लोग जो एक एक लॉट दो दो लॉट लेते हैं। तो इन्होंने क्लाइंट ने क्या किया, स्टॉक फ्यूचर में दस हजार चौवन कॉन्ट्रैक्ट बाई किया, यानी कि बुलिश गए। इंडेक्स फ्यूचर में छब्बीस सौ सैंतालीस कॉन्ट्रैक्ट बाई किया, यानी कि बुलिश गए। छब्बीस सौ सैंतालीस कॉन्ट्रैक्ट यानी कि बुलिश गए। इंडेक्स कॉल में seventy six thousand eight hundred sixty six contract buy किए, यानी कि बुलिश गए। क्लाइंट ने पुट्स को सेल किया दो लाख उनतीस हजार पाँच सौ उनचालीस, two lakhs twenty nine thousand five thirty nine contracts puts को सेल किया, यानी कि पूरी तरह से बुलिश। पुट को सेल करना भी एक तरह से कॉल को बाई करना ही होता है, ठीक है, एक तरह से, ठीक है। अब आ जाते हैं हम एफ आई आईज, इसका फुल फॉर्म होता है फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, जो कि विदेश से आते हैं। वो लोगों ने क्या किया, उन्होंने क्या किया, स्टॉक फ्यूचर में 19,512 कॉन्ट्रैक्ट बेचे फ्राइडे के दिन, यानी कि बियरिश। उन्होंने इंडेक्स फ्यूचर में 6,535 कॉन्ट्रैक्ट बेचे, यानी कि बियरिश। उन्होंने इंडेक्स कॉल में कॉल में 37,535 कॉन्ट्रैक्ट बेचे। इंडेक्स कॉल को बेचने का मतलब इंडेक्स पुट खरीदना, तो यहाँ पे भी बियरिश। उन्होंने इंडेक्स पुट को खरीदा एक लाख बारह हजार दो सौ अट्ठासी, one lakh twelve thousand two eighty eight contracts खरीदे, यानी कि बियरिश। तो अगर आप एफ आई को देखो तो पूरी तरह से बियरिश गए।
क्लाइंट को देखो तो पूरी तरह से बुलिश गया। अब तीसरी जो अहम कैटेगरी होती है, अगर हम डी को छोड़ दें, क्योंकि डी क्या होता है जनरली ये फ्यूचर्स में खेलती किस लिए, ताकि इनके जो म्यूचुअल फंड में बाइंग रहती है कैश मार्केट में, उसको हैज करते हैं। तो इनके डाटा को हम लोग कोई भी इंपॉर्टेंस देते नहीं है, ये सिर्फ हेजिंग के पर्पज से एफ एंड ओ में पार्टिसिपेट करती है। ठीक है, तो अब आ जाए प्रो। प्रो कौन होता है? प्रो एक ऐसी कैटेगरी है जहां पे जैसे आप, आपका अकाउंट अगर आनंद राठी फाइनेंशियल सर्विसेज में है, आपका अकाउंट जेरोधा में है, आपका अकाउंट अगर, अ, आनंद, अ, सॉरी मोतीलाल ओसवाल में है, आपका अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में है, एंजल वन में है, तो ये, ये जो ब्रोकिंग हाउसेस होते हैं उनका जो ट्रेडिंग अकाउंट होता है, उनका, उनका क्लाइंट का तो उनके अंडर में क्लाइंट्स होते हैं, वो खुद जो ट्रेड करते हैं वो प्रो की कैटेगरी में आते हैं। किसकी कैटेगरी में आते हैं? प्रो। तो उनकी पोजीशन क्या है, वो खाली स्टॉक फ्यूचर में बारह हज़ार कॉन्ट्रैक्ट बाई किए तो बुलिश है थोड़ी सी, लेकिन बाकी इंडेक्स फ्यूचर में उन्होंने इक्कीस सौ कॉन्ट्रैक्ट बेचे, इक्कीस सौ सड़सठ कॉन्ट्रैक्ट टू वन सिक्स सेवन उन्होंने इंडेक्स कॉल बेचे thirty nine thousand three hundred thirty one contract, bearish है। इंडेक्स पुट उन्होंने खरीदे, खरीदे एक लाख सत्रह हजार दो सौ पचास कॉन्ट्रैक्ट। तो ये भी आप, ये नाइन्टी परसेंट बियरिश है, टेन परसेंट बुलिश है, यानी कि ये भी पूरी तरह से बियरिश और ये भी पूरी तरह से बियरिश। अकेला कौन बुलिश है? हम लोग। अब आ जाइए उस सत्रह सात सौ सतहत्तर का इफेक्ट क्या हुआ। वो जो सत्रह सात सौ सात सौ सतहत्तर का हाई बनाया था गुरुवार को, सत्रह सात सौ, सॉरी अठारह, सत्रह निकल रहा था, सत्रह आएगा ही, सत्रह अठारह सात सौ सतहत्तर रुपया नब्बे पैसा का हाई बना था गुरुवार को। तो वहाँ से ऑल टाइम जो हाई था वो था अठारह आठ सौ सत्तासी। साइकोलॉजी कैसे चेंज करती है देखिए, तो सबके दिमाग में ये फिगर आने लगे कि ये तो अब कटेगा ही, क्योंकि BANKNIFTY ने ऑलरेडी ऑल टाइम हाई बना चुका है फोर्टी फोर फोर नाइन्टी एट का नया ऑल टाइम हाई, क्योंकि पिछला ऑल टाइम हाई था forty four thousand one fifty one point eighty. तो ये सबको दिखने लगे कि ये तो अब बिल्कुल नज़दीक है, क्योंकि एक सौ दस पॉइंट ही बचे हैं, एक सौ दस पॉइंट। तो सबको ये दिखने लग गया, तो सबने सोचा अपने शॉर्ट काटो साला, पकड़ो अब कॉल।
क्योंकि हम लोग क्या बिना पेंदी के लोटे हैं। हम लोग सोलह आठ सौ पे तो शॉर्ट करते हैं और अठारह आठ सौ पे बाई करते हैं। इसीलिए ये चोर लोग पैसा कमा के हमारे पैसे से विदेश में आराम से जाके अपनी नई कोठी लेते हैं, अय्याशी करते हैं, प्लेनों में घूमते हैं, चार्टर्ड प्लेनों में, ठीक है। और इनको हेल्प कौन करता है? ये टीवी। ये आपके अंदर में ऐसा डर डाल देता है कि आपको सेलर से बायर बना देता है। अब आ जाइए रियल बात पे। रियल बात कहाँ है कि कैसे चेंज हुआ उसको देखते हैं। यहाँ पे आपको क्या-क्या दिख रहा है देखिएगा, यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, two days ago, one day ago and today. इस टुडे का मतलब है फ्राइडे, क्योंकि फ्राइडे तक का डाटा है। फ्राइडे यानी कि 9 जून तक का डाटा है। आज चल रही है 11 जून, क्योंकि सैटरडे को थी 10 जून। तो फ्राइडे तक अगर हम ये इंडेक्स फ्यूचर का डाटा है, ये पर्टिकुलर डाटा किसका है? इंडेक्स फ्यूचर का। इंडेक्स फ्यूचर में अगर हम क्लाइंट को देखें तो बुधवार तक उनके पास 5,528 कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग थे इंडेक्स फ्यूचर में, यानी कि Nifty and BankNifty future. गुरुवार को उन्होंने घटाए, घटाए क्यों? और 3,600 कॉन्ट्रैक्ट ही लॉन्ग रह गए, क्योंकि गुरुवार को हमने हाई बनाया था सत्रह सात अठारह सात सौ सतहत्तर का, तो उनको लगा कि अब तो मार्केट ऑल टाइम हाई, तो उन्होंने अपने इंडेक्स फ्यूचर को लॉन्ग्स को घटा लिया, अ, नहीं घटाया शॉर्ट करने के चक्कर में। लेकिन शुक्रवार को उनको दिखा कि भैया मार्केट गिर रहा है, अब तो बाई कर लो, तो शुक्रवार को उन्होंने इंडेक्स फ्यूचर लॉन्ग कर लिया। दूसरी कैटेगरी है डी I की, जिसके हम डिस्कस नहीं करेंगे, ये अपने हेजिंग करते रहते हैं। तीसरी कैटेगरी यहाँ पे है एफ I eyes, जो कि सिर्फ 1500 कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट थे बुधवार को। गुरुवार को जब सत्रह आठ सौ, अठारह आठ सौ, अठारह सात सौ सतहत्तर गया तो उन्होंने शॉर्ट को बढ़ाया, 1500 से सीधा 6000 कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट में आ गए इंडेक्स में। और शुक्रवार को उनके शॉर्ट बढ़ के 12000 हो गए, तो 1500 से 4 गुना छलांग मारा, 400% की छलांग मारा, और यहाँ फिर से 100% की छलांग मारा शॉर्ट बढ़ने में। ये क्लियर कट दिखा रहा है कि वो शॉर्टर बन गए। कौन? एफ आई इंडेक्स फ्यूचर में। अब आ जाते हैं प्रो के बारे में। प्रो के शॉर्ट थे 8300 और शुक्रवार आते आते वो लोग 3900 शॉर्ट रह गए। तो यहाँ इन्होंने अपने शॉर्ट थोड़े से कम किए, ठीक है। अब आ जाते हैं सबसे इंपॉर्टेंट डाटा इंडेक्स कॉल पे। ये इंडेक्स कॉल का data, this is index इंडेक्स कॉल का मतलब निफ्टी एंड BankNifty के कॉल्स, ठीक है, क्योंकि BankNifty एक highly traded tradable sectoral index है, इसीलिए उसको हम इंडेक्स कॉल की कैटेगरी, हालांकि वो पर्टिकुलरली एक सेक्टोरल इंडेक्स ही है, वो टोटल इंडेक्स नहीं है, लेकिन फिर भी उसमें ट्रेड काफ़ी ज़्यादा होता है। तो आप देखो क्लाइंट के पास कॉल शॉर्ट थे। कॉल शॉर्ट का मतलब क्या होता है कि वो बियरिश थे। कब तक? बुधवार तक। ध्यान दीजिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, आप लोग ध्यान दीजिए। तीन लाख सत्तर हजार कॉन्ट्रैक्ट उनके शॉर्ट थे, तीन लाख सत्तर हजार तीन सौ निन्यानवे कॉन्ट्रैक्ट कॉल के शॉर्ट में थे। कॉल का शॉर्ट, कॉल का शॉर्ट होने का मतलब मैं पुट का बायर हूं। कब तक? बुधवार तक। लेकिन जैसे ही गुरुवार को वो एटीन सेवन सेवेंटी सेवन का हाई बनाया तो उनको दिखने लग गया ऑल टाइम हाई आने वाला है, तो वो उस तीन लाख सत्तर हजार शॉर्ट से घट के सिर्फ निन्यानवे हजार कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट रह गए, यानी चार सौ परसेंट पोजीशन उन्होंने शॉर्ट की घटाई, तीन सत्तर से सीधा निन्यानवे गुरुवार को, क्योंकि उनको दिखने लग गया अब तो तेजी है साला बेकार में अपन पुट कॉल शॉर्ट कर रहे हैं, ठीक है। और शुक्रवार को इसके चार सौ परसेंट घटा दिए, निन्यानवे हजार से सीधे बाईस हजार पे आ गए, यानी कि लगभग लगभग कॉल लॉन्ग में आ गए, जो कि बुधवार को तीन लाख सत्तर हजार शॉर्ट में थे, वो लगभग लगभग जीरो पे आ गए शॉर्ट में, कॉल में। कौन? क्लाइंट। तो इसको बोलते हैं जबरदस्त shifting of from bearish to bullish. चार सौ परसेंट शॉर्ट घटाए, फिर चार सौ परसेंट शॉर्ट घटाए। दोनों दिन अपने गुरुवार और शुक्रवार को उन्होंने चार चार सौ परसेंट कॉल शॉर्ट को घटाया from the previous days holding, ठीक है। डीआईएस का हमको कोई लेना देना नहीं है। एफआईएस को देखो, तीन लाख तीन हजार कॉल थे इनके पास लॉन्ग, तीन लाख तीन हजार कॉन्ट्रैक्ट, कब? बुधवार को। और शुक्रवार आते आते सिर्फ दो लाख रह गए, यानी इनके एक लाख कॉल लॉन्ग घटे, यानी कि ये बियरिश के तरफ शिफ्ट हुए, ठीक है ना, फ्रॉम बुलिश टू बियरिश, क्योंकि तीन लाख तीन हजार से गुरुवार को आ गए ये लोग दो लाख चौवालीस हजार, और शुक्रवार आते आते ये लोग दो लाख पे ही रह गए। वेरी इंपॉर्टेंट। और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि ये प्रो को देखिए, इनके पास छियासठ हजार कॉल लॉन्ग थे, sixty six thousand seventy three, वो घट के हो गए गुरुवार को एक लाख चौवालीस हजार शॉर्ट में आ गए।
छियासठ हज़ार लॉन्ग से कॉल शॉर्ट का मतलब पुट बाई, यानी कि छियासठ हज़ार से सीधे एक लाख, यानी कि इन्होंने दो लाख शॉर्ट किए उस दिन कॉल को, गुरुवार को। और शुक्रवार आते आते तो ये लोग एक लाख तिरासी हज़ार नौ सौ चौहत्तर, one lakh eighty three thousand nine seventy four contract short में आ गए कॉल में, जो कि कॉल में लॉन्ग में थे छियासठ हज़ार, वो शिफ्ट हो गए। यहाँ तो अगर आप चेंज देखोगे तो ड्रास्टिक चेंज है, ये 500% पोजीशन शिफ्ट हुई बेयरिश, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। यानी कि यहाँ ये डाटा हमको क्लियर बता रहा है कि बुधवार तक निफ्टी 500 से 800 पॉइंट गिर सकती है, गुरुवार तक, आने वाले गुरुवार तक 500 टू 800 पॉइंट्स गिरावट आ सकती है गुरुवार तक। ये डाटा क्लियर दिखा रहा है 500 से 800 पॉइंट। अभी आगे रहिएगा, ये खाली मैं बोल रहा हूँ, आ जाएगी ये कोई गारंटी नहीं है, ठीक है, लेकिन 500 पॉइंट तक गिर सकता है आराम से इस डाटा को देखते हुए, क्योंकि यहाँ जो शिफ्टिंग हुई है वो गुरुवार शुक्रवार को ही सारा गेम खेला गया है और आपको लॉलीपॉप दिया गया है ऑल टाइम हाई का। अब आ जाते हैं हम लोग इंडेक्स पुट पे। ये इंडेक्स पुट की पोजीशन है, ये क्या हुआ? इंडेक्स पुट पे, इंडेक्स पुट पे अगर आप देखो तो इनके पास, क्लाइंट के पास सत्तावन हज़ार पुट शॉर्ट थे, यानी कि बुधवार को, और वो आ गए पाँच लाख छियासी हजार पुट शॉर्ट में। पुट शॉर्ट का मतलब कॉल लॉन्ग, पुट शॉर्ट का मतलब कॉल लॉन्ग, पुट शॉर्ट का मतलब क्या होता है? Call long. पुट शॉर्ट का मतलब क्या होता है? Call long. तो ये इंडेक्स पुट का डाटा अब हम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर देखिए। क्लाइंट के पास सत्तावन हजार कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट थे पुट के बुधवार को। गुरुवार को जब अठारह सात सौ सतहत्तर आया तो इन्होंने तीन लाख छप्पन हजार कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट कर लिए, सात सौ परसेंट अपने शॉर्ट बढ़ा लिए पुट में। पुट शॉर्ट का मतलब क्या होता है? Call long. सात सौ परसेंट पुट शॉर्ट बढ़ा लिए, यानी कि वो बहुत बड़ी तेजी में चले गए।
और अगर हम शुक्रवार तक आते तो इनके पास पुट शॉर्ट हो गई पाँच लाख छियासी हज़ार चार सौ निन्यानवे, five lakh eighty six thousand four ninety two. ये आज तक के इतिहास का सबसे बड़ा पुट शॉर्ट का डाटा है। आज तक से जब से मैं ये डाटा देखता हूँ, मैंने मेरी लाइफ में छः लाख तक पहुँचते हुए किसी को नहीं देखा। तो ये डाटा तो मुझे बताता कि हज़ार पॉइंट भी नेक्स्ट वीक में निफ्टी गिर जाए या BANKNIFTY दो हज़ार पॉइंट भी गिर जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक है, ये डाटा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो आदमी सत्तावन हज़ार शॉर्ट पे था वो सीधा पाँच लाख छियासी हज़ार शॉर्ट पे आ गया, यानी कि one thousand percentage of this. इतना बड़ा पुट को शॉर्ट करने का मतलब इतना बड़ा कॉल को लॉन्ग करना। उसके अलावा अगर डी आईज को देखें तो मतलब नहीं है, क्योंकि हमें उसको देखना ही नहीं है। एफ आईज के पास दो लाख छत्तीस हज़ार पुट थे लॉन्ग में, लॉन्ग में वो बढ़ के हो गए तीन लाख इक्यानवे हज़ार। इन्होंने सेवेंटी फाइव परसेंट पुट बढ़ाए, सेवेंटी फाइव परसेंट फ्रॉम बुधवार टू शुक्रवार। और इनके पास प्रो के पास, प्रो के पास दो लाख सड़सठ हज़ार कॉल पुट शॉर्ट में थे, वो एक लाख तीन हज़ार पुट लॉन्ग में आ गए, यानी कि इनकी चेंज हुई है थ्री हंड्रेड परसेंट बियरिश की तरफ। तो ये डाटा को अगर मैं पूरी तरह से देखूं तो मुझे लगता है निफ्टी में थर्सडे तक 500 से पॉइंट, फ्राइडे तक लिखी है, 500 से 1000 पॉइंट की गिरावट आ सकती है। वर्स्ट केस में 23 तारीख तक हम 1000 पॉइंट गिरेंगे। और BANKNIFTY में 1500 से लेके 3000 पॉइंट की गिरावट आ सकती है। ये मेरा एनालिसिस है। अगर आपको पसंद आया ये डिटेल एनालाइज तो ताली मत बजाइएगा, सिर्फ लाइक का बटन दबाइएगा, ताकि बीच-बीच में मैं वीडियो डालूं, क्योंकि मैं अभी बहुत व्यस्त हूँ, उसके लिए क्षमा चाहता हूँ। और आपको अगर ज्वाइन करना है वो पोजिशनल वाला तो आज ही कर लीजिए, क्योंकि उसमें कल एक कॉल मैं डालने वाला हूँ। जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ।